कई घंटों से लगातार बार बार पतला दस्त हो रहा है और रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है तो इसकी सिर्फ एक खुराक पी लेना और 5-10 मिनट के लिए इंतजार करना पानी की तरह पतला दस्त भी रुक जाएगा पेट में दर्द और गुड़गुड़ाहट भी बिलकुल खत्म हो जाएगी नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी चैनल सरल घरेलू नुस्खे में दोस्तों पानी की तरह पतला दस्त कोई गंभीर बिमारी नहीं है गंदे हाथों से कुछ भी खा लेना या गंदा पानी पी लेने से ऐसा हो जाता है ठंड के मौसम में ठंड लगने से भी पतला दस्त होना शुरू हो जाता है और गर्मियों के मौसम में लू के लग जाने से पानी की तरह पतला दस्त होने लगता है पतला दस्त तब खतरनाक हो जाता है जब लगबग 20-30 बार पानी की तरह पतला दस्त हो जाए इसके साथ ही बराबर उल्टी भी आ रही हो 30 मिनट में अगर 3 बार से ज़्यादा पतला दस्त हो जाए तो इसका तुरंट घरेलू नुस्खे की साहता से इलाज जरूर करना चाहिए इसके इलाज में जरा भी देरी नहीं करनी चाहिए तो आईए मैं आज आपको बताता हूँ कुछ ऐसे घरेलू उपाए जिनका प्रियोग करके आप पानी की तरह पतले दस्त को भी सिर्फ पांच मिनट में रोख पाएंगे जब भी कभी आपको पानी की तरह पतला दस्त सुरू हो जाए तो देर कब पके हुए दूद में आधे कटे हुए नीबू का रस मिला कर इसे तुरंत पी लिजिए इसे पीने के बाद 5-10 मिनट के लिए सीधा लेट जाएए 5-10 मिनट में ही पतला दस्त रुख जाएगा पानी की तरह जब भी पतला दस्त होता है तो सरीर से पानी बहुत ज़्यादा निकल जाता है जिसके वज़े से डिहाइडरेशन हो जाता है डिहाइडरेशन को दूर करने के लिए जब भी आपको पतला दस्त हो दस्त करने के तुरंत बाद आप एक ग्लास पानी ले लीजिये, इस पानी में आपको मिलाना होगा एक चम्मच चीनी और अपनी चुटकी से एक चुटकी आपको इसमें नमक भी मिलाना है, इसे अच्छी तरह से घोलना है और धीरे धीरे घोट घोट करके इसे पीना है, ऐसा रात के वक्त अगर पतला दस्त हो तो इसे किसी भी तरह से आप रोक सकते हैं लेकिन रात के वक्त अगर पतला दस्त सुरू हो जाए तो ये बहुत ही ज़्यादा कस्टदाई हो जाता है अगर रात के वक्त आपको पतला दस्त सुरू हो जाए तब भी आप इस नुस्खे का प खबराहट और बेचानी नहीं होगी, नींद अच्छी आएगी। दोस्तों ये थी आज की वीडियो जिसने मैंने आपको पानी की तरह पतले दस्त से तुरंत छुटकारा पाने का नुस्खा बताया। ये नुस्खे पसंद आये हो तो वीडियो को लाइक और शेर कीजिए, सा मैं मिलता हूँ आपसे कल एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।